हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल Bestnotestutorials में। मैं मनवर सिंह लाया हूँ 20 महत्वपूर्ण MCQs जो काफ़ी एग्जाम में पूछे गए हैं और ये MCQs uttarakhand के प्रमुख झील व तालों से रिलेटेड हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रहस्यमयी झील के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए सात ताल, option B Hemkund, option C Nainital, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि रहस्यमयी झील के रूप में रूपकुंड को जाना जाता है। रूपकुंड चमोली जिले में बेदनी बुग्याल के निकट स्थित है। प्राचीन कथा के अनुसार शिव पार्वती ने कैलाश जाते हुए इसका निर्माण किया था। यहाँ से राजा यश धवल और रानी बल्पा एवं उनके सैनिकों के कंकाल आज भी प्राप्त होते हैं। इसी कारण इस झील को रहस्यमयी ताल कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कुंड चमोली जिले में स्थित नहीं है? Option A Parvati Kund, option B Rishi Kund, option C Hom Kund, option D Hemkund. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पार्वती कुंड। यह चमोली जिले में स्थित नहीं है। अगला प्रश्न है, किस ताल को कंकाली ताल भी कहा जाता है? Option A Saptakund, option B Achhri Tal, option C Roopkund, option D Homkund. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी रूपकुंड, क्योंकि रूपकुंड कंकाली ताल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि 600 वर्ष पूर्व के कंकाल आज भी यहाँ प्राप्त होते हैं। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ताल में गांधी जी की अस्थियां विसर्जित की गई हैं? ऑप्शन ए सुरवदी ताल, option B Nainital, option C Naukuchiya Tal, option D Parvati Kund. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सुरवदी ताल। इसको गांधी सरोवर भी कहते हैं। यह रुद्रप्रयाग जिले के केदारनाथ मंदिर से एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सन 1948 में गांधी जी की अस्थियां इस ताल में प्रवाहित की गई थी। तो अगला प्रश्न है, किस झील की आकृति अश्वखुर के समान है? Option A Saat Tal, option B Khurpa Tal, option C Bhim Tal, option D Nainital. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सात ताल। इस झील की आकृति अश्वखुर के समान है, जिसकी गहराई 19 किलोमीटर है।
उन्नीस किलोमीटर। सातताल कुमाऊं की सबसे रमणीक झील है। यहाँ पर पहले सात झीलें थीं, उनमें से कई वर्तमान में सूख गई हैं। तो अगला प्रश्न है, कुमाऊं क्षेत्र का सबसे गहरा ताल किस जिले में स्थित है? Option A Pauri, option B Dehradun, option C Nainital, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी नैनीताल। नौकुचिया ताल नैनीताल में स्थित है। नौकुचिया ताल नैनीताल से 26 किलोमीटर की दूरी पर समुद्र तल से एक हज़ार दो सौ बयानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह कुमाऊं क्षेत्र का सबसे गहरा झील है। इस झील के नौ कोने हैं। तो अगला प्रश्न है, डोडी ताल किस किस जिले में स्थित है? Option A Tehri, option B Rudraprayag, option C Chamoli, option D Uttarkashi. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तरकाशी। शहर से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह ताल काफ़ी आकर्षक है। छह कोनों वाला यह ताल सुंदर मछलियों द्राउड के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध रूप से कुमाऊं मंडल का सबसे बड़ा हिमनद है। Option A Sundardhungi, option B Milam, option C Khatling, option D कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी मिलम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नचिकेता ताल किस जिले में स्थित है? Option A Uttarkashi, option B Haridwar, option C Dehradun, option D Pauri. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तरकाशी। नचिकेता ताल के किनारे पर एक छोटा सा मंदिर है। जनश्रुति है कि उद्दालक के पुत्र नचिकेता के नाम पर ही इसका नाम नचिकेता पड़ा। यह शहर से लगभग 32 किलोमीटर दूर घने जंगलों में स्थित है। अगला प्रश्न है, सिखों के गुरु गुरु गोविंद सिंह ने किस झील के किनारे तपस्या की? Option A Roopkund, option B Nainital, option C Hemkund Lokpal झील, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी हेमकुंड लोकपाल झील। यहाँ एक प्रसिद्ध गुरुद्वारा हेमकुंड साहिब जी का प्राचीन मंदिर है। यह झील चमोली जिले में स्थित है। इस झील के किनारे सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने तपस्या की थी। अगला प्रश्न है, Uttarakhand का सबसे बड़ा हिमनद कौन सा है? Option A Gangotri, option B Pindari, option C Milam, option D Kafni. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गंगोत्री। अगला प्रश्न है, भीमताल किस क्षेत्र का सबसे बड़ा ताल है? ऑप्शन ए गढ़वाल क्षेत्र का, ऑप्शन बी कुमाऊं क्षेत्र का। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कुमाऊं क्षेत्र का। यह नैनीताल से 22 किलोमीटर पूर्व नैनीताल जिले में स्थित है। इसकी लंबाई एक हज़ार छः सौ चौहत्तर मीटर और चौड़ाई चार चार सौ सैंतालीस मीटर और गहराई 26 मीटर है। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गढ़वाल क्षेत्र का सबसे गहरा ताल है? ऑप्शन ए सतोपंथ ताल, ऑप्शन बी सुरवदी ताल, ऑप्शन सी सहस्त्र ताल, ऑप्शन डी नौकुचिया ताल। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सतोपंथ ताल। यह ताल बद्रीनाथ से 21 किलोमीटर दूर दुर्गम पहाड़ी क्षेत्र में स्थित है तथा समुद्र तल से लगभग 1334 मीटर ऊंचाई पर है। इस ताल के तीन कोण हैं। मान्यता है कि इन तीन तीनों कोणों में ब्रह्मा, विष्णु व महेश जी ने तपस्या की थी। अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand राज्य का सबसे लंबा हिमनद कौन सा है? Option A Yamunotri, option B Pindari, option C Khatling, option D Gangotri. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी गंगोत्री। तो अगला क्वेश्चन है, कौन सा ताल Uttarakhand के रहस्य ताल के नाम से जाना जाता है? Option A Roopkund, option B Naukuchiya Tal, option C Nainital, option D Hemkund. ये नौकुचिया ताल है। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए रूपकुंड। इसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो अगला क्वेश्चन है, Uttarakhand के किस जिले में प्राकृतिक झीलों की संख्या सर्वाधिक है? Option A Pauri, option B Dehradun, option C Chamoli, option D Rudraprayag. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी चमोली। चमोली जिले में प्राकृतिक झीलों की संख्या सबसे ज़्यादा है। तो अगला क्वेश्चन है, विरही गंगा के अवरुद्ध हो जाने से बनी गौना झील कितनों वर्षों तक रही? ऑप्शन ए अट्ठासी वर्ष, ऑप्शन बी उनसठ वर्ष, ऑप्शन सी बासठ वर्ष, ऑप्शन डी चौरानवे वर्ष। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी बासठ वर्ष।
यह चमोली जिले में स्थित है। ब्रिटिश काल में यह झील बहुत बड़ी थी और इसमें नाव चलती थी, लेकिन यह अब काफ़ी हद तक सूख गई है। इससे बिरही नदी निकलती है। अगला क्वेश्चन है, uttarakhand के निम्न झीलों में से कौन सा झील नौ कोनों वाला है? ऑप्शन ए नौकुचिया ताल, ऑप्शन बी सतोपंथ झील, ऑप्शन सी गिरीताल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए नौकुचिया ताल। यह झील भीमताल से पाँच किलोमीटर की दूरी पर समुद्र तल से एक हज़ार दो सौ बयानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह झील नौ कोनों वाला है। विदेशी पक्षी भी यहाँ देखे जा सकते हैं। किंवदंती है कि इसके सभी कोने एक साथ नहीं दिखाई देते। तो अगला क्वेश्चन है, uttarakhand के निम्न झीलों में से कौन सी झील एक त्रिभुजाकार है? Option A Nainital, option B Naukuchiya Tal, option C Kedarnath Tal, option D Satopanth झील। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सतोपंथ झील। इसके बारे में मैं आगे बता चुका हूँ। तो अगला क्वेश्चन है, हेमकुंड झील कितने शिखरों से घिरा हुआ है? ऑप्शन ए नौ हिमाच्छादित शिखरों से, ऑप्शन बी छः हिमाच्छादित शिखरों से, ऑप्शन सी चार हिमाच्छादित शिखरों से, ऑप्शन डी सात हिमाच्छादित शिखरों से। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सात हिमाच्छादित शिखरों से। तो दोस्तों, हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।